अगर आपका CIBIL स्कोर कम है तो आप इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने लो क्रेडिट स्कोर के ऊपर लगभग पाँच हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का loan सिक्सटी मंथ के लिए बहुत ही आसानी तरीके से ले सकते हैं। लगभग इंडिया में 180 से ज़्यादा शहरों में इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल किया जा सकता है और चाहे आप किसी भी जॉब प्रोफेशन में हो, आपको अगर इनकम आपके बैंक अकाउंट में रिसीव होती है तो इस एप्लीकेशन को आप डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन आपको सिर्फ और सिर्फ केवाईसी डॉक्यूमेंट के ऊपर फ़ोन से घर बैठे loan प्रोवाइड करती है। आपको अभी तक loan नहीं मिला कहीं से भी तो आपको बहुत ही बेस्ट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। सिंपली आपको गूगल पे जाना है और यहाँ पे सर्च करना है ऐप्स गुरुजी, एक साथ लिखिए, एक साथ लिखिए, सर्च करिए। सर्च करने के साथ आपको ये वेबसाइट दिखाई देगा। सिंपली आपको इस पर करना है टैप। टैप करने के बाद आप इस वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि ढेरों ऐसे एप्लीकेशंस हैं जिनके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे आप loan ले सकते हैं। और मैक्सिमम loan application में सिर्फ आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड का इस्तेमाल करना होगा। पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का loan आप घर बैठे अपने फ़ोन की मदद से किसी भी इमरजेंसी में बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। एप्लीकेशन से लगभग 180 सिटी से ज़्यादा इंडिया में लगभग मेट्रो और पॉपुलर सिटी जितने भी हैं वहाँ पे loan लिया जा सकता है। और ये एप्लीकेशन ऑलरेडी एनबीएफसी रजिस्टर्ड है और अपने कुछ लैंडिंग पार्टनर जो कि एनबीएफसी रजिस्टर्ड हैं उनके ज़रिए मिलकर आपको loan प्रोवाइड करती है। तो आप loan अप्लाई करते हैं तो मिनिमम अगर आपको एक लाख का loan मिलता है तो इसे रिपेमेंट करने के लिए ट्वेल्व मंथ का समय भी मिलता है। और कमाल की बात यह है कि इससे loan लेने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस अपने फ़ोन से loan के लिए अप्लाई करना होता है। स्क्रीन के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं, यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करूँ तो चूंकि आप, आप loan application का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि 36% तक मैक्सिमम जाता है, तो यहाँ पे आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी होगी। लेकिन एप्लीकेशन का भी कहना है कि अफोर्डेबल रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर आपको ये loan मिल जाता है। आपको जो ईएमआई मिलती है आसान और बहुत ही कन्वीनियंट मिलती है। सिर्फ और सिर्फ दो मिनट के अंदर में आपका loan application कंप्लीट हो जाता है और अगर आप एलिजिबल हैं तो कुछ मिनटों के अंदर ये loan आपका अप्रूव हो जाता है। पेपरलेस प्रोसेस है, हंड्रेड परसेंट डिजिटल, बिना किसी क्रेडिट स्कोर के ऊपर। तो एक छोटे से loan एग्जांपल से समझते हैं। अगर आपको यहाँ पे एक लाख रुपए का loan मिलता है चौबीस महीनों के लिए, तो यहाँ पे मिनिमम जो रेट ऑफ इंटरेस्ट, जो स्टार्टिंग जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास होगा। इस loan से आपको लगभग ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का प्रोसेसिंग फ़ी डिडक्ट होगा और लगभग अगले चौबीस महीनों तक आपको पाँच हज़ार तीन सौ इक्यानवे रुपये ई एम आई में पेमेंट करने होंगे। आप टोटल रीपेमेंट कर रहे हैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट में लगभग तीस हज़ार रुपये के आसपास, और आप अपने loan का टोटल रीपेमेंट कर चुके हैं अभी तक एक लाख इकतीस हज़ार आठ सौ चौरासी रुपये। सो इस तरीके से कैलकुलेट होता है, लेकिन यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना होगा कि ये मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट है। अगर ये loan लगभग थर्टी सिक्स परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पे आपको मिलता है तो ये हमेशा ही बहुत ज़्यादा महंगा होगा।
ये मैक्सिमम जो है यहाँ पे 36 परसेंट तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जा सकता है। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी की अगर बात करूँ तो आपकी एज कम से कम 21 ईयर होनी चाहिए, मैक्सिमम 60 ईयर्स तक हैं तो आप loan अप्लाई कर सकते हैं, loan ले सकते हैं। आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए, आपकी मंथली जो इनकम है वो कम से कम 18,000 प्लस होनी चाहिए। यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड सैलरीड पर्सन दोनों को ही loan मिल सकता है, लेकिन अगर आप अपनी इनकम अपने बैंक अकाउंट के अंदर रिसीव करते हैं तो ही ये पॉसिबल है। और लगभग 180 प्लस सिटीज़ के अंदर पूरे इंडिया में loan आप ले सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स में आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट होगी। आपको वैलिडेट करने के लिए इंटरनेट बैंकिंग की ज़रूरत होगी। इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के आप loan अप्लाई कर सकते हैं। प्ले स्टोर के ऊपर जाइए और सर्च करिए patience personal loan application. Patience काफ़ी लंबे समय से loan जो है सर्व कर रहा है और लगभग 10 मिलियन से ज़्यादा यूजर्स ने अभी तक इसे इस्तेमाल भी किया है। अगर हम रेटिंग और रिव्यू की बात करें तो यहाँ पे रेटिंग और रिव्यू भी आपको काफ़ी देखने के लिए मिलेंगे, जो कि पॉजिटिव और निगेटिव दोनों ही दिखाई देंगे। कहीं पे भी loan से पहले रीपेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कोई एक्स्ट्रा सुविधा शुल्क आपको यहाँ पे देना होगा। बहुत सारे loan application पेंडिंग में है जिसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। सो इस एप्लीकेशन से loan अगर आप अप्लाई कर रहे हैं और अगर आपका सिविल स्कोर ख़राब है तो इस एप्लीकेशन को ट्राई मत करिए, क्योंकि आपका loan यहाँ पे रिजेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैं कम सिविल स्कोर की बात कर रहा हूँ। अगर आप पहली बार loan अप्लाई कर रहे हैं और आपका सिविल कम है अभी, तो इस एप्लीकेशन से आपको हेल्प मिलेगी और आप इस एप्लीकेशन से बिना किसी गारंटी और सिक्योरिटी loan ले सकते हैं। वीडियो कैसे लगी कमेंट के अंदर बताइए। वीडियो से जुड़ी कोई भी क्वेरी हो आपके मन में आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके उन क्वेरीज को जरूर सॉल्व करूंगा। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।